दोस्तों, आजकल क्राइम रुकने का नाम नहीं ले रहा है, चाहे मर्डर हो, रेप केस हो या महिला हिंसा। सोशल मीडिया पर भी जमकर महिलाओं को ट्रोल किया जाता है। सोशल मीडिया के जरिए लोग जितना आगे बढ़ रहे हैं उतना ही यह खतरनाक साबित भी हो रहा है। जी हाँ, तो ऐसा ही केस लेकर आई हूँ मैं आज आपके साथ। देखने के लिए बने रहिए मेरे साथ जासूस या जौर्नालिस्ट पर। दोस्तों, मामला 8 अगस्त का है। महोबा जिला के कुलपहाड़ कोतवाली क्षेत्र के एक गांव का है। यहाँ की एक लड़की न्याय पाने के लिए दर दर की ठोकरें खा रही थी। लड़की ने गांव के ही शिवम और आदित्य नाम के लड़के के ऊपर आरोप लगाया था कि लड़की की फ़ोटो सोशल मीडिया के जरिए गलत तरीके से एडिट करके वायरल की गई है।
ये मामला है का शिवम रिछारिया के मोबाइल पे आदित्य चौबे ने फ़ोटो डाली और इसने जाना भी है कि मेरे मोबाइल पे और का चौबे ने फ़ोटो डाली है, आदित्य चौबे ने ये फ़ोटो बनाई है और बेटा मेरा नाम नहीं लेना। और इसने है जो पूरे गांव में हर लोगों को दिखाया है बारी बारी करके कि जी फलाने प्रेम के लड़की की ए, मे पे मोबाइल पे ये फ़ोटो डरी हुई हैं।
लड़की को यह जानकारी गांव के प्रधान के द्वारा पता चली थी। लड़की को जब यह जानकारी हुई तो वह महोबा कुलपहाड़ कोतवाली पर दरखास्त देने गई, पर पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। दोबारा से लड़की 8 अगस्त को कुलपहाड़ सीओ के सामने गई और उसने न्याय की गुहार लगाई। पुलिस ने तब भी संज्ञानता पर नहीं लिया। गांव के आदित्य और शिवम के हौसले लगातार बुलंद हो रहे थे। वह खुद गांव में लड़की की एडिट की हुई फोटो सबको दिखा रहे थे। लड़की और उसके परिवार वाले बेहद शर्मिंदा महसूस कर रहे थे। लोगों से बातचीत करना बंद कर दिया। यहाँ तक कि बाहर निकलने में भी लोगों को परेशानी हो रही थी। लड़की बुरी तरह से परेशान हो चुकी थी और उसने आत्महत्या करने की प्लान बनाई।
हम लोग उसको समझा समझा करके हार गए, लेकिन उसको इतना क्रोध है कि पिताजी अगर इसका न्याय नहीं मिला तो मैं जहर खा के मर जाऊंगी।
किसी तरह से परिवार के साथ तीसरी बार यानी 12 अगस्त को महोबा एसपी के पास दरखास्त देकर न्याय की गुहार लगाई। पुलिस ने मामला को संज्ञानता लिया, मुकदमा भी लिखा गया और अपराधियों को पकड़ के जेल भी भेजा, पर कुछ दिन बाद वो दोनों अपराधी वापस आ गए। दोस्तों, यह तो एक केस था जिसमें सोशल मीडिया के जरिए लड़की परेशान थी और न्याय पाने के लिए दर दर भटक रही थी। ऐसे हर रोज़ सोशल मीडिया के जरिए 100 महिलाएं परेशान होती हैं।
उनके फ़ोटो पर कमेंट मिलते हैं, पर्सनल बॉडी पार्ट पर लोग कमेंट लिखते हैं, यहाँ तक कि खबरों को लेकर के भी गंदे तरीके से कमेंट किया जाता है। लोग फर्जी अकाउंट्स बना करके अश्लील चैट भी करते हैं। सरकार ने इस सोशल मीडिया से क्राइम रोकने के लिए आईटी एक्ट जैसे कानून भी बनाए हैं, पर यह कानून सिर्फ फाइल और सीम बातों तक ही सीमित हैं। इसमें अलग अलग अपराधों की अलग अलग सजाएं भी हैं, पर इन सजाओं से क्राइम जरा भी रुकने का नाम नहीं ले रही है। इसके लिए अधिकारी भी अलग से चुने गए हैं, काउंटर भी बनाए गए हैं, पर लगातार महिला हिंसा बढ़ती ही जा रही है, जिससे महिला हिंसा पर एक बड़ा सवाल खड़ा हो रहा है। दोस्तों, सोशल मीडिया एक बहुत अच्छी चीज़ है, इसको अपनी ज़िंदगी में अच्छे से यूज करें। आपकी छोटी सी गलती बड़ी गलती हो सकती है, किसी की जान जा सकती है, आपकी ज़िंदगी बर्बाद हो सकती है। तो दोस्तों, आपको हमारा यह एपिसोड कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं, और हाँ, मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को शेयर करें और लाइक करें। तो फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में एक नए मुद्दे के साथ। नमस्कार।